नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आप सभी का SPSHUKLA EDUCATE channel में। तो देखिए दोस्तों, आज बात करने वाले हैं UPP special UPP special 250 question geography के, जो कि आपके एग्जामिनेशंस के लिए यही 250 क्वेश्चंस पर्याप्त होंगे, सफिशियंट होंगे। बस आपको इतना करना है कि ये सारे क्वेश्चंस आपको याद होने चाहिए। अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप ऐड मी UPP लिख करके आप मैसेज कर दीजिए, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, अजंता और एलोरा की गुफाएँ किस राज्य में स्थित हैं? अजंता और एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में शहरी जनसंख्या की प्रतिशतता सबसे अधिक है? महाराष्ट्र की। विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी है। क्वेश्चन नंबर फोर है, नदी को चीन का शोक कहा जाता है। किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हवांगहो, हवांगहो को चीन का शोक कहा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, कपास की पैदावार डैश डैश में अच्छी होती है। कपास की पैदावार किस मिट्टी में अच्छी होती है? यानी यहाँ मिट्टी के बारे में पूछ रहा है, यानी मिट्टियाँ कितने प्रकार की होती हैं? आठ प्रकार की होती हैं। फसलें जो होती हैं दो प्रकार की होती हैं, रबी की फसल, खरीफ की फसल, और एक फसल और भी होती है जायद की फसल। अब देखिए रबी की फसल क्या होती है? अक्टूबर नवंबर में बोई बुआई करने वाली, जो अब अक्टूबर नवंबर में फसलें बोई जाती हैं और अप्रैल मई में कटाई जाती हैं, कटती हैं, उसे रबी की फसल कहते हैं। इसमें मुख्य फसलें आती हैं गेहूँ, जौ, चना, मटर, सरसों, राई। इनकी मुख्य विशेषता ये है कि ये शीत ऋतु की फसलें होती हैं। और खरीफ की जो फसलें होती हैं ये जून जुलाई में बोई जाती हैं, सितंबर अक्टूबर में काटी जाती हैं। इनकी मुख्य फसलें हैं चावल, ज्वार, बाजरा, रागी, मक्का, ककड़ी, केला, उड़द, लोबिया, ये सब। और इनकी विशेषता है कि ये वर्षा काल की फसलें हैं। जायद की फसल जो होती हैं रबी और खरीफ के बीच की फसल मार्च में बोकर जून में काटी जाती हैं। इसमें जो है मुख्य फसलें होती हैं जैसे सब्जियां हुई, तरबूज, खरबूजा, खीरा, करेला आदि। और इनकी विशेषता होती है ये ग्रीष्मकाल की फसलें हैं। यानी आपसे पूछेगा, अब मिट्टी के बारे में भी थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है कि मिट्टियाँ कितने प्रकार की होती हैं, कौन सी मिट्टी में कौन सी फसल ज़्यादा पैदावार होती है, तो उसका बेनिफिट आपको मिलता रहेगा। क्वेश्चन आपको देखा है कि कह रहा है कि कपास की पैदावार डैश डैश में अच्छी होती है, तो काली मिट्टी, काली मिट्टी जो होती है इसमें कपास की खेती बहुत ही अच्छी होती है। यानी कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है, क्वेश्चन पूछा जाए तो काली मिट्टी। देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स दिख रहा है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा आता है तब सूर्य ग्रहण लगता है, यानी जब सूर्य ग्रहण लगता है तब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में संथाल जनजाति नहीं रहती है? तो संथाल जनजाति राजस्थान में नहीं रहती है, बिहार, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश में रहती है। क्वेश्चन नंबर एट है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कोटपैक्सी पर्वत है, कोटपैक्सी पर्वत। क्वेश्चन नंबर नाइन है, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा है? श्रीनगर झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर टेन है, एक कृषक के द्वारा एक ट्रैक्टर का क्रय क्या है? एक कृषक के द्वारा एक ट्रैक्टर का क्रय क्या है? तो एक जो ट्रैक्टर होता है उसका क्रय करना यानी क्रय विक्रय आप समझते हो, क्रय करना यानी खरीदना एक नियत निवेश है। देखिए question number eleven, question number eleven है, भारत की राष्ट्रीय वृक्ष कौन सी है? तो आपको पता होगा भारत का जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो बरगद है। थोड़ा सा हम आपको राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में बता दें, एक क्वेश्चन UPP में हर हाल में आएगा। अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चंस, क्वेश्चंस अगर आपसे कहे कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज क्या है तो आपको पता है भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है। अब तिरंगा के बारे में थोड़ा सा बता दें तो इसमें तीन समान चौड़ाई की क्षैतिज पट्टियां हैं, सबसे ऊपर केसरिया है। कौन सा रंग है? ऐसे तिरंगा होता है, बीच में चक्र है, सबसे ऊपर केसरिया है। सबसे ऊपर कौन सा रंग है? केसरिया है। और केसरिया किसका प्रतीक है ये भी कभी-कभी पूछ लेता है, तो केसरिया शक्ति का प्रतीक होता है। उसके बाद बीच में है सफ़ेद, सफ़ेद किसका प्रतीक है? शांति का प्रतीक है। और नीचे है गहरी हरे रंग की पट्टी, तो ये जो गहरी हरे रंग की पट्टी है ये समृद्धि का प्रतीक होता है। किसका? समृद्धि का प्रतीक होता है। और जो इसमें तीली है, कभी-कभी पूछता है कि इसका रंग कैसा है, तो जो तीली हैं चौबीस अरे हैं, उनकी तीलियों की जो कलर है यानी वो नीला है। कैसा है? नीला है। और ध्वज की लंबाई तथा चौड़ाई में अनुपात पूछता है। देखिए हमेशा जो रेशियो होता है लंबाई अनुपात चौड़ाई होता है, तो लंबाई तीन रेशियो दो के रेशियो में होता है। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चंस अगर पलट दिया जाए कि दो अनुपाते तीन कर दिया जाए, यानी ध्वज की लंबाई आपको लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात पूछा जाए तो तीन अनुपाते दो, ऐसा ना पूछ के आपको कहा जाए कि चौड़ाई और लंबाई का अनुपात, तब दो अनुपात तीन हो जाएगा। और राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा कब अपनाया गया, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। यानी हमने आपको पहला बताया कि भारत का राष्ट्रीय प्रतीक, तो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में बताया कि राष्ट्रीय ध्वज क्या है हमारा, तिरंगा है। तिरंगे के बारे में आपको बता दिया, अच्छे से नोट कर लीजिए। दूसरा आपको बता दें राजचिन्ह, तो भारत का जो राजचिन्ह है वो सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया है। भारत सरकार द्वारा यह चिन्ह छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया गया। कब? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, जब पूर्णतः हमारा देश में संविधान को लागू किया गया। तब इस राजचिन्ह के मूल स्तंभ में शीर्ष पर चार सिंह हैं जो एक दूसरे के विपरीत दिशा में घूमकर बैठे हुए हैं। कैसे बैठे हैं? घूमकर बैठे हुए हैं। इसके नीचे घंटे के आकार के पद्म के ऊपर एक चित्रवल्लरी में एक हाथी है। सिंह शीर्ष के नीचे स्थित पट्टी के मध्य में उभरी हुई नक्काशी में चक्र है, जिसके दाईं ओर एक सांड और बाईं ओर चौकड़ी भरता हुआ एक घोड़ा है तथा एक सिंह की उभरी हुई आकृति है जिसके नीचे बीचों बीच में, बीचों बीच में है दोस्तों, जिसके बीच में चक्र बना हुआ है। यह संपूर्ण सिंह स्तंभ एक ही पत्थर को काटकर बनाया गया। फलक के नीचे मुंडकोपनिषद से उद्घृत सूत्र सत्यमेव जयते, क्या लिखा गया है? सत्यमेव जयते लिखा गया है, जिसकी लिपि देवनागरी है। सत्यमेव जयते का अर्थ होता है सत्य की जय हो। यानी आपको हमने बता दिया राजचिन्ह। राजचिन्ह के बाद आप नोट कर लीजिए राष्ट्रीय गान। तो भारत का जो राष्ट्रीय गान है वो है जन गण मन। इसके रचयिता गुरु गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर हैं। इसे गाने का कुल निर्धारित समय बावन सेकंड है। कभी-कभी राष्ट्रीय गान के संक्षिप्त रूप में इसकी प्रथम और अंतिम पंक्तियां प्रयुक्त होती हैं और गाने का समय 20 सेकंड निर्धारित किया गया। यानी जो प्रथम और अंतिम पंक्तियां ली जाती हैं उसमें 20 सेकंड। एक क्वेश्चन इसी से ये पूछा जाता है कि हमारा जो राष्ट्रगान है इसे संविधान में कब अंगीकृत किया गया, यानी कब स्वीकृत मिली, तो 24 जनवरी 1950 को स्वीकृत मिली। और यह गाना, यह गान सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 27 दिसंबर 1911, कब नोट कर लीजिए, 27 दिसंबर 1911, यानी 27 दिसंबर 1911 को गाया गया। मूल रूप से यह गीत पांच पदों में है। कितने? पांच पदों में है, किंतु राष्ट्रीय गान के रूप में इसका मात्र प्रथम पद जिसमें तेरह पंक्तियां ही हैं वही मान्य है। कहाँ से कहाँ तक? जनगण मन अधिनायक जय हे से लेकर के जय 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 हे यहाँ तक है। और यह गान सर्वप्रथम जनवरी 1912 में तत्वबोधिनी नामक पत्रिका में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित हुआ। यानी आपको हमने तीन चीज़ें बता दिया राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, और उसके बाद राजचिन्ह सिंह स्तंभ, और राष्ट्रीय गान जनगण मन अधिनायक जय है। और चौथा पॉइंट आप नोट कर लीजिए, राष्ट्रगीत। राष्ट्रगीत हम लोगों का क्या है? वंदे वंदे मातरम। वंदे मातरम जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित है। राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित। इस गीत को आनंद मठ से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ से लिया गया है। संविधान परिषद में 24 जनवरी 1950 को इसे राष्ट्रीय गीत का दर्जा प्रदान हुआ था। यानी आप ऐसे ट्रिक वाइज याद करते चलिए, जो हमारा राष्ट्रगान था वो भी 24 जनवरी को लिया गया और राष्ट्रीय गीत भी 24 जनवरी को ही लिया गया था। राज चिन्ह 26 जनवरी को लिया गया था। ये क्वेश्चन। और जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है वो 22 जुलाई 1947 को लिया गया था। ये क्वेश्चंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, पूछे जाते हैं। तो देखिए हमने आपको अब चौथी चीज़ बता दिया कि हमारा राष्ट्रगीत क्या है, वंदे मातरम, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा, जैसे आपने देखा भी होगा, वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम शस्य श्यामलम मातरम शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम, ये आपका क्या है, आपका जो है राष्ट्रीय गीत नहीं है, हाँ राष्ट्रीय गीत है। क्या है आपका राष्ट्रीय गीत? यानी ये अक्सर देखा जाता है कि आप मान के चलिए कि इन राष्ट्रीय चिन्ह में से एक क्वेश्चन हर हाल में आपके एग्जाम में रहना रहना है, हर हाल में रहेगा ही रहेगा। और इस गीत की रचना कब हुई थी ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। तो इस गीत की रचना सितंबर अक्टूबर अठारह सौ चौहत्तर में हुई थी। वास्तव में संपूर्ण गीत में पांच पद हैं, परंतु इसका प्रथम पद ही राष्ट्रीय गीत के रूप में स्वीकार किया गया है। अब देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया था। गीत के गाने की अवधि एक मिनट पाँच सेकंड है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कितना? एक मिनट पाँच सेकंड। अब इसके बाद आप नोट कर लीजिए, भारत का राष्ट्रीय पंछी। तो भारत का राष्ट्रीय पंछी मयूर या मोर है। क्या है? मयूर या मोर, जिसका साइंटिफिक नेम कभी-कभी पूछता है पाओ क्रिस्टेटस, पाओ क्रिस्टेटस। तो भारतीय वन्य प्राणी सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत इसे पूर्ण संरक्षण प्राप्त है। अब देखिए, इसके बाद आता है आपका राष्ट्रीय पशु। राष्ट्रीय पशु है बाघ, जिसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा टाइग्रिस लिनायस है। भारत में बाघ की पाई जाने वाली प्रजाति को रॉयल बंगाल के नाम से जाना जाता है। देश में देश में अगर देश में पूछा जाए तो बाघ परियोजना के अंतर्गत अब तक 27 अभ्यारण्य स्थापित किए गए हैं, जिनका क्षेत्रफल सैंतीस हज़ार सात सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद आता है भारत का राष्ट्रीय पुष्प, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प पुष्प कमल है, जिसका साइंटिफिक नेम नीलम्बो न्यूफीसेरा है, न्यू न्यूसीफेरा है, न्यूसीफेरा है। यह हल्के गुलाबी रंग का होता है, इसे शांति का प्रतीक माना जाता है। और भारत का राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है। ग्रेगोरियन कैलेंडर का भी आधार शक संवत ही है। अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुए शक संवत का पहला महीना चैत्र का है, जैसा कि आपको पहला महीना भी चल रहा है चैत्र का ही। तो भारतीय संविधान ने इसे 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, कब? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में स्वीकृति प्रदान की। चैत्र का पहला दिन 22 मार्च को पड़ता है। कब? 22 मार्च को पड़ता है, जबकि अधिवर्ष में यह 21 मार्च को पड़ता है। राष्ट्रीय पंचांग के मास कौन-कौन से हैं, अक्सर जो है आपके UPP के एग्जाम में तो पूछा ही जा सकता है। तो कहाँ से स्टार्ट होता है? चैत से। चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फाल्गुन। अब देखिए, इसके बाद आप नोट कर लीजिए राष्ट्रीय फल। तो राष्ट्रीय फल आम है। आम भारत का राष्ट्रीय फल है। भारत के विभिन्न आकार, प्रकार और रंगों के आमों की सौ से अधिक किस्में पाई जाती हैं। अब भारत का राष्ट्रीय वृक्ष पूछा जा सकता है तो हमने क्वेश्चन में ही दिख रहा है आपको कि क्वेश्चन में ही आपको पहला क्वेश्चन यही था जिस पे हमने बताना स्टार्ट किया। तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बट वृक्ष या बरगद का पेड़ है, जिसका साइंटिफिक नेम फिकस बेंगालोनिन्स है। राष्ट्रीय जलीय जीव, अब ये भी नोट कर लीजिए, राष्ट्रीय जलीय जीव भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन मछली है। सरकार ने 5 अक्टूबर 2009 को डॉल्फिन मछली, यह एक स्तनधारी जीव है, को देश का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था। राष्ट्रीय विरासत पशु, भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु सरकार ने गजराज हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया है। पर्यावरण मंत्रालय ने 22 अक्टूबर 2010 को इस आशय की अधिसूचना जारी की। राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की अस्थायी समिति ने 13 अक्टूबर 2010 को संपन्न बैठक में इसे स्वीकृति दी। यानी ये आपसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा, अब एक भी क्वेश्चंस आपसे गलत नहीं होगा, इसी में से एक क्वेश्चंस आपका फिक्स है कि आपके एग्जाम में आना ही है। यानी भारत के राष्ट्रीय प्रतीक आपको फिर से याद दिला दें तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, राजचिन्ह सिंह स्तंभ, राष्ट्रीय गान जनगण मन अधिनायक जय है, राष्ट्रगीत वंदे मातरम है और राष्ट्रीय पंछी मयूर या मोर है, राष्ट्रीय पुष्प कमल है, राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय पंचांग शक संवत, राष्ट्रीय फल आम, राष्ट्रीय वृक्ष बट वृक्ष या बरगद का वृक्ष, राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन मछली और राष्ट्रीय विरासत पशु गजराज यानी हाथी है। ये क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? महानदी पर। भारत के किस राज्य में स्त्री पुरुष अनुपात प्रति हजार पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या एक हजार से अधिक है? केरल राज्य की। पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किसने किया था? जोसेफ स्पीडन ने। सबसे पहले ग्रह गति नियत का निरूपण किसने किया था? जोहानिस केपलर ने। जिब्राल्टर जिब्राल्टर जल संयोजी कहाँ पर स्थित है? इबेरियन प्रायद्वीप में। गंगा नदी के दो प्रमुख स्रोत क्या हैं? भागीरथी और अलकनंदा। उस महासागर, उस सागर का नाम बताइए, उस सागर का नाम बताइए जिसको सीमा, जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। भूमध्य सागर। विश्व की, विश्व की काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक, उत्पादक है तो विश्व में काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है ब्राज़ील। ब्राज़ील एक ऐसा देश है जो विश्व में काफ़ी के उत्पादन में बहुत बड़ा देश है। चलिए इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपको दिख रहा है, जिस महाद्वीप से होकर काल्पनिक रेखाएं कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा गुजरती है वह है अफ्रीका। अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जहां से होकर के कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित देशों में से किसे वर्णभूमि कहा जाता है? वर्णभूमि के नाम से बेल्जियम, बेल्जियम को वर्णभूमि के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भूकंप की तीव्रता मापने के लिए पैमाने को क्या कहते हैं? रिक्टर पैमाना, रिक्टर पैमाना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 है, सबसे विशाल चिनाई बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? सतलज नदी पर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 24 है, कह रहा है कि किस ग्रह को सांझ का तारा के नाम से जाना जाता है? शुक्र। शुक्र को सांझ के तारा के नाम से जाना जाता है। थोड़ा सा आपको सौरमंडल के बारे में बता दें तो सूर्य, इसकी परिक्रमा करने वाले ग्रह, इन ग्रहों के उपग्रह या चंद्रमाओं एवं अनेक क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं तथा उल्काओं को सामूहिक रूप को सौरमंडल कहते हैं। यानी सौरमंडल किसे किसे कहते हैं? सूर्य, इसकी परिक्रमा करने वाले ग्रह, इन ग्रहों के उपग्रह एवं अनेक क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं तथा उल्काओं को सामूहिक रूप को सौरमंडल कहते हैं। ग्रह क्या होता है बता दें तो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले आकाशीय पिंड को ग्रह कहते हैं। इनका अपना प्रकाश नहीं होता, बल्कि ये सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं। सौरमंडल में आठ ग्रह हैं सूर्य से बढ़ती दूरी के हिसाब से, यानी सबसे पहले आपका क्या आता है? बुध, मर्क्यूरी, मरकरी, उसके बाद आता है शुक्र, वीनस, फिर पृथ्वी, अर्थ, फिर मंगल, मार्स, बृहस्पति, जुपिटर, शनि, सैटर्न, अरुण, यूरेनस तथा वरुण, नेपच्यून। अब इन पे कई सारे क्वेश्चंस किसी तरीके से पूछे जाते हैं, जो महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन इससे बनता है तो नोट कर लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है, एट यानी आठ। सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति जुपिटर, सबसे छोटा ग्रह बुध मरकरी, पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा मून, सूर्य के सबसे निकट ग्रह बुध मरकरी और पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह शुक्र वीनस, सबसे अधिक चमकीला ग्रह शुक्र वीनस, सबसे अधिक चमकीला तारा साइरस जिसे डॉग स्टार के नाम से जाना जाता है, सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह बृहस्पति जुपिटर, सबसे अधिक भारी ग्रह बृहस्पति जुपिटर, रात्रि में लाल दिखाई देने वाला ग्रह मंगल मार्स, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह गेनीमेडे गेनीमेड और सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह डीमोस, नीला ग्रह पृथ्वी, लाल ग्रह मंगल, भोर का तारा शुक्र, सांझ का तारा शुक्र, पृथ्वी की बहन भी शुक्र, सौंदर्य का देवता शुक्र, हरा ग्रह वरुण, विशाल लाल धब्बे वाला ग्रह बृहस्पति, सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह डॉक्सोरस। तो यानी कहने का मीन्स क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन इससे भी हर हाल में UPP के एग्जाम में आना है। क्वेश्चन नंबर 25 है, कुचिपुड़ी कहाँ की नृत्य प्रणाली है? आंध्र प्रदेश की। सुंडा जलड जलड मरुमध्य किनके बीच में स्थित है? जावा तथा बोर्निया, बोर्निया के बीच में, नहीं नहीं नहीं, जावा तथा बोर्नियो के बीच में, बोर्नियो के बीच में। क्वेश्चन नंबर 27 है, क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है टैगा वन में कौन से वृक्ष होते हैं? तो टैगा वन में मृदु काष्ठ वृक्ष होते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 28 है, अलमाटी, अलमाटी बांध किस नदी पर बना है? कृष्णा नदी पर। भारत के राज्यों में से प्रति वर्ग किलोमीटर अधिकतम जनसंख्या के घनत्व वाला राज्य है बिहार। चारागाह को कहाँ पर पंपास कहा जाता है? दक्षिणी अमेरिका में। इनमें से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है?
कोचीन। कोचीन। भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदमुख किस नदी के मुहाने पर स्थित है? गोदावरी पर। भारत भूमि पर सबसे अधिक व्यापक रूप से कौन सी मिट्टी फैली हुई है? कछारी, जिसे जलोढ़ मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, मध्य प्रदेश के नेपा नगर में है। मध्य प्रदेश के नेपा नगर में अखबारी कागज का कारखाना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, काफ़ी होता है एक, काफ़ी होता है एक, काफ़ी एक उष्णकटिबंधीय झाड़ी है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव दोबारा से लिख उठा है, लेकिन क्वेश्चंस अलग ही है। नंबर थर्टी फाइव डाला है लेकिन क्वेश्चन अलग है। कह रहा है कि वायुमंडल की उस परत का नाम बताइए जिसमें मौसम की सभी परिघटनाएं होती हैं। तो क्षोभ मंडल में मौसम की सभी परिघटनाएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? गोवा में। निम्नोक्त नदियों में से कौन सी रिफ्ट घाटी में होकर बहती है? ताप्ती। थिम्पू कहाँ की राजधानी है? थिम्पू भूटान की राजधानी है। खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? स्वर्ण के लिए। वेलिंग वॉल स्थित है, वेलिंग वॉल जेरूसलम में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, निम्नलिखित में भारत में निम्नलिखित में से वह कौन सा वन्य जंतु अभ्यारण्य है जहां गैंडों के संरक्षण के परियोजनाएं चल रही हैं? काजीरंगा। कोचीन, कोचीन रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? सार्वजनिक क्षेत्र। विश्व का सबसे लंबी नदी, विश्व की सबसे लंबी नदी की बात आती है तो नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित में कौन सी गैस ग्रीन हाउस पौधा घर गैस है? Carbon dioxide. भारत में मछली पकड़ने के स्थान वहाँ पाए जाते हैं जहाँ जहाँ उष्ण और शीतल धाराएं मिलती हैं। वे दो देश कौन से हैं जो समुद्री सुरंग द्वारा जुड़े हैं? इंग्लैंड और फ्रांस। भारत में सबसे पुराना तेल क्षेत्र निम्नलिखित में से किसमें है? डिगबोई में। मानसरोवर झील कहाँ स्थित है? तिब्बत में। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है पेराम्बूर चेन्नई में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शहतूत कीटपातन में अग्रणी है? कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि रोम शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बसा हुआ है? टाइबर। टाइबर। इसी तरीके से दोस्तों टोटल 250 क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसके बाहर कोशिश यही है कि एक भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम UPP में बाहर नहीं जाएगा। अगर आप पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आपको डे, डे, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां आप लिंक फॉलो करिए, जहां पर आपको इसका पीडीएफ भी आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आप चाहते हैं कि पूरा कंप्लीट कराया जाए, इसी तरीके से ऑल सब्जेक्ट कंप्लीट कराया जाए, तो उसके लिए आप कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।